अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद तलहा, आप लोग देख रहे हैं Talha's Physics Academy। आज के वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे about critical angle and total internal reflection, और फिर इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को इस्तेमाल करते हुए हम देखेंगे कि किस तरीके से काम करते हैं optical fibers. तो स्टार्ट करते हैं विद आर फर्स्ट डेफिनेशन, जो कि इंट्रोडक्शन हो गया समझ लो हमारे लेक्चर का, और वो है Critical angle. एक ख़ास किस्म का एंगल है जिसे Critical angle कहते हैं। पहले डेफिनेशन देखते हैं, फिर आगे बात करेंगे। द एंगल ऑफ इंसिडेंस, वो angle of incidence, angle I, वो angle I at which the angle of refraction will become 90 degrees. वो एंगल आई, uh, जिसके लिए जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है वो 90 डिग्री के बराबर हो जाए, तो ऐसे एंगल ऑफ इंसिडेंस को Critical angle कहते हैं। याद रखिए, Critical angle एक एंगल ऑफ इंसिडेंस का ही नाम है। If angle of incidence further increase then instead of refraction, reflection will take place. ये बात भी आपने जहन में रखनी है कि उस एंगल को क्रिटिकल क्यों कह रहे हैं, क्योंकि अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस फर्दर बढ़ता है, यानी कि Critical angle से ही बढ़ जाता है, तो रिफ्रैक्शन नहीं होता, रिफ्रैक्शन के बजाय रिफ्लेक्शन होने लगता है। तो वो एंगल ऑफ इंसिडेंस जिसके लिए एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री हो जाए उसे Critical angle कहा जाता है। क्या मतलब, थोड़ा सा समझते हैं। सबसे पहली बात यह है कि Critical angle के लिए हम सपोज कर रहे हैं कि जो रे ऑफ लाइट है वो डेंसर से रेयर मीडियम में जा रही है। ये हमारा डेंसर मीडियम है और एयर जो है वो हमारा रेयर मीडियम है, हल्का मीडियम है। इसमें फ़र्क तो पता होगा, लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस किया था। वो सब्सटेंस जिसमें ट्रैवल करना आसान है, चाहे लाइट के लिए हो चाहे हमारे लिए हो, उसे रेयर मीडियम कहते हैं। और जो भी जहाँ जो ऐसा मीडियम है, ऐसा सब्सटेंस है जहाँ पे ट्रैवल करना मुश्किल है हमारे लिए भी, लाइट के लिए भी, जिसके मॉलिक्यूल्स करीब करीब होते हैं, उसे डेंसर मीडियम कहते हैं। तो हवा हमारे लिए रेयर मीडियम है, इजीली ट्रैवल कर सकते हैं, और हम तो गिलास में से ट्रैवल कर ही नहीं सकते। So glass is a denser medium. हम जानते हैं कि जब भी रे ऑफ लाइट, हमने डिस्कस किया था लेक्चर में कि जब भी रे ऑफ लाइट किसी डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में जाती है तो देखो उसे इस रास्ते को फॉलो करना चाहिए था, पर वो इस रास्ते को फॉलो करती नहीं है, बल्कि वो बेंड हो जाती है अवे फ्रॉम दी नॉर्मल। सही है, Critical angle के लिए कहाँ से कहाँ जा रहे हैं हम, डेंसर से रेयर मीडियम में जा रहे हैं, तो रे ऑफ लाइट बेंड हो जाती है अवे फ्रॉम दी नॉर्मल। ठीक है, और लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन के अंदर हमने पढ़ा कि ये जो पैटर्न है, ये जो बेंड होना है, ये सेम रहता है हर रे के लिए। अगर यही रे ज़्यादा एंगल के ऊपर आके टकराएगी तो एंगल are भी बढ़ेगा, यानी एंगल आई अगर बढ़ता है तो एंगल are भी बढ़ता है। ये आ गई नॉर्मल। ठीक है, और आप जानते हैं एंगल आई हम किसे कहते हैं? एंगल आई हम कहते हैं, एक मिनट बता भी देता हूँ मैं, ये वाला जो एंगल है यहाँ से लेके यहाँ तक का, इसको एंगल आई कहते हैं, और ये जो एंगल बन रहा है इसको हम कहते हैं एंगल are. और लॉ ये कहता है, जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी होता कहलाता है, कि अगर मैं मालूम करता हूँ एंगल आई का साइन और उसको डिवाइड कराता हूँ एंगल are के साइन से, तो वो हमेशा हमेशा एक कांस्टेंट आता है जो कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है मटेरियल का।
तो आप ज़रा नोट करना, मैं आहिस्ता आहिस्ता एंगल आई को बढ़ाऊंगा, यानी कि मैं इसको नीचे की तरफ मूव कराऊंगा, तो नतीजे में ये रे ऑफ लाइट इस तरफ मूव होगी। ठीक है, देखा थोड़ा सा नीचे की तरफ आ गया, और मूव कराऊंगा ये थोड़ा सा ऊपर की तरफ चला गया। अब आप नोट करो कि बिल्कुल एंगल आई इतना हो चुका है और एंगल are इतना हो चुका है। ठीक है, तो Critical angle की डेफिनेशन कब बनती है? वो एंगल आई जिसके लिए एंगल are बराबर हो जाए 90 डिग्री के। ये आपका एंगल are है, रिफ्रैक्ट एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो कि 90 डिग्री हो गया है। तो अब जो एंगल बना है, जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बनेगा, उसी को Critical angle कहा जाएगा। ठीक है ना। तो मैंने बताया था वो एंगल ऑफ इंसिडेंस, वो एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है जिसके लिए एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री के बराबर हो जाए, तो इस एंगल को चाहे जितना भी हो इसे कहा जाता है Critical angle. क्योंकि अगर एंगल इससे ज़्यादा बढ़ेगा तो फिर रिफ्रैक्शन नहीं होता, बल्कि उसके बजाय रिफ्लेक्शन होने लगता है, जो कि हमने आगे स्टडी करना है। उसे हम कहते हैं total internal reflection. When ray, uh, light rays enter from one medium to the other medium, they are refracted. जैसे कि हम जानते हैं रे ऑफ लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में दाखिल होती है तो वो रिफ्रैक्ट कर जाती है, अपनी डायरेक्शन को चेंज कर लेती है, अपनी स्पीड को चेंज कर लेती है। और अगर हम बढ़ाते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी बढ़ता है, जो कि हमने सीखा था लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन में। At certain angle the incidence, जो लाइट रेज होती हैं वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाती हैं फर्स्ट मीडियम में, यानी कि रिफ्रैक्शन नहीं करती बल्कि रिफ्लेक्ट कर जाती हैं। और इस फिनोमेना को, इस कंडीशन को कहते हैं टी आई आर, यानी कि total internal reflection. अगर और लफ्ज़ों में बताऊं, अगर आपका एंगल आई ज़्यादा हो जाए एंगल सी से, यानी Critical angle से, अगर Critical angle से भी बड़ा एंगल कर दें एंगल आई का, तो नतीजे में रे रिफ्रैक्ट होने के बजाय रिफ्लेक्ट हो जाती है, उसी मीडियम में वापस आ जाती है। और इस फिनोमेना को, इस कंडीशन को total internal reflection कहा जाता है। आप देख रहे हो यहाँ पे Critical angle है और ये 90 डिग्री पे जा रही है, लेकिन अगर मैं इस एंगल को और ज़्यादा बढ़ा दूँ, इसको और ज़्यादा नीचे मूव कराऊँ, तो ये रे देखना और रिफ्रैक्ट होने के बजाय रिफ्लेक्ट हो जाएगी। ये देखो रिफ्लेक्ट हो गई। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि एंगल आई जो था वो एंगल सी से ज़्यादा हो गया, ग्रेटर हो गया। तो इस फिनोमेना को, ये जो असर यहाँ पे नज़र आ रहा है, इसे हम कहते हैं total internal reflection, जिसकी हमारे इर्द गिर्द एग्जाम्पल्स देखी जा सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हो ये जो टॉर्टॉइज यहाँ पे नज़र आ रहा है, ये जो आपको नज़र आ रहा है कछुआ, इसका रिफ्लेक्शन ऊपर नज़र आ रहा है। क्यों भाई, इसका क्यों रिफ्लेक्शन ऊपर नज़र आने लगा? ऊपर तो पानी है, तो पानी से तो रे को जो है रिफ्लेक्ट करना चाहिए, हमें ऊपर का नज़र आना चाहिए। जैसे कि पानी के बाहर से हमें पानी के अंदर का नज़र आ जाता है, वैसे ही हमें नीचे से ऊपर का नज़र आना चाहिए, बल्कि ऊपर का नज़र आने के बजाय यहीं की चीज़ों का रिफ्लेक्शन नज़र आ रहा है। तो ये जो रिफ्लेक्शन हो रहा है रिफ्रैक्शन के बजाय ये बेसिकली हो रहा है total internal reflection. जो ऑब्जेक्ट्स हैं ऊपर पानी के ऊपर वो हमें नज़र नहीं आ रहे, बल्कि हमें रिफ्लेक्शन नज़र आ रहा है। इसी तरीके से जो मिराज फॉर्म होता है, जो कि क्या कहते हैं, आप ऐसा कह लो, आपने रोड पे ज़रा ज़्यादा देखा होगा, गर्मियों में अगर आप ट्रैवल करते हैं तो रोड पे आपको ऐसा नज़र आता है दूर से कि पानी पड़ा हुआ है, लेकिन वो पानी होता नहीं है। अगर सहरा के अंदर लोग होते हैं तो फिर वहाँ पर उन्हें एक जगह पर बिल्कुल नज़र आना शुरू हो जाता है, पानी पानी सा नज़र आता है। तो वो क्यों नज़र आना शुरू हो जाता है? वो भी होता है मिराज की वजह से, यानी कि रे ऑफ लाइट रिफ्रैक्शन करने के बजाय रिफ्लेक्शन करती है और हमें ऐसा मतलब नज़र आता है जैसे कि पानी कहीं पे पड़ा हो। वो होता है सिर्फ और सिर्फ वार्म एयर और कूल एयर की वजह से। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक लेज़र लाइट के ज़रिए हम गिलास के अंदर लेज़र लाइट को एक ख़ास एंगल पर एंटर कर रहे हैं, तो नतीजे में वो बाहर निकलने के बजाय, इस रे ऑफ लाइट को यहाँ से बाहर निकलना चाहिए था, रिफ्रैक्ट होना चाहिए था, बट वो रिफ्रैक्ट नहीं हो रही, बल्कि वो यहाँ से ट्रैवल करके रिफ्लेक्ट कर जा रही है। तो ये भी एक मिसाल है total internal reflection की। ठीक है जी, तो अभी तक हमने दो बातें समझ ली। सबसे पहले हमने ये समझा Critical angle किसे कहते हैं, फिर हमने देखा कि total internal reflection कब होता है, जब angle of incidence critical angle से बढ़ जाता है। ठीक है जी, अब इसको इस्तेमाल जो मेन हम करते हैं वो हम करते हैं optical fibers में। जो तार वगैरह टेलीफोन के डाले जाते हैं ऑप्टिकल फाइबर कहलाते हैं। आपने सुना ही होगा इसका नाम, घरों के अंदर अगर पीटीसीएल का कनेक्शन होता है या नेट लिया हुआ होता है तो वो optical fibres के थ्रू ट्रांसफ़र होता है। ऑप्टिकल फाइबर क्या है बेसिकली? बहुत ही पतले से हेयर साइज यानी कि बाल के बराबर के छोटे छोटे थ्रेड्स होते हैं जिनको फ्लेक्सिबल प्लास्टिक या ग्लास फाइबर से बनाया जाता है और इनका काम होता है लाइट को ट्रांसमिट करना over long distance, long distance तक ट्रांसफ़र हो जाते हैं। Optical fibres के ज़रिए ही हमारी इंटरनेट की स्पीड इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि सेकंडों के अंदर जो है वो डेटा एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाता है। वो इस वजह से क्योंकि हम जो डेटा ट्रैवल कराते हैं वो हम कराते हैं इन फॉर्म ऑफ लाइट। ये जो है ना छोटे छोटे वायर जो हैं ये डेटा को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर रहे हैं, जो कि मिसाल है optical fibres की। और ऑप्टिकल फाइबर के मेनली दो पार्ट्स होते हैं, ठीक है ना, टू पार्ट्स पे कंसिस्ट करता है। एक इनर पार्ट होता है जिसे कोर कहते हैं, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हाई होता है। हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होने का मतलब वो रेज ऑफ लाइट को बहुत ज़्यादा बेंड करता है और उसी के ऊपर कोटिंग हुई हुई होती है दूसरे मटेरियल की, उसे क्लैडिंग कहते हैं। और ये होता है लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाला, जो कि ज़्यादा रिफ्रैक्शन नहीं करता। कोर का हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होना ज़रूरी है, रेज को ज़्यादा बेंड कराना ज़रूरी है ताकि total internal reflection हो सके।
तो देखो ये जो मेन हिस्सा आपको नज़र आ रहा है ना, ये कोर कहलाता है। ये कोर है, ये हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाला है। ऊपर हम लोग एक और लेयर लगाते हैं जिसे क्लैडिंग कहते हैं, और फिर फाइनली बाहर जो है ना एक प्लास्टिक की कोडिंग होती है, कोटिंग होती है, ठीक है ना। तो ये तीन मेन पार्ट्स हैं जो कि ऑप्टिकल फाइबर के होते हैं और रे ऑफ लाइट को बेंड कराने का काम करते हैं। तो जैसे ही रे ऑफ लाइट एंटर करती है फाइबर में, वो क्लैडिंग को हिट करती है और इंटरनली रिफ्लेक्ट हो जाती है कोर के अंदर, क्योंकि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है वो ज़्यादा होता है Critical angle से। तो वो तो मैंने आपको शर्त बताई कि जब भी angle of incidence critical angle से ज़्यादा होता है तो रीफ, अ, total internal reflection होता है। और ये जो असर है ये आप असर देख सकते हैं, हत्ता के फाइबर बेंट ही क्यों ना हो, ये जो, अ, तार है ये कोई सीधा थोड़ी रहता है, तार बेंड भी होता है, और अगर बेंड होता है उसके बावजूद भी लाइट उसी रास्ते को फॉलो करती है। तो ये बड़ी अहम बात है। अच्छा, लाइट रेज एंटर करती हैं फाइबर में, वो कंटिन्यूसली रिफ्लेक्ट होती रहती हैं, बार बार total internal reflection करती रहती हैं दोनों रिफ्लेक्टिव मटेरियल्स के दरमियान में, और लॉन्ग डिस्टेंस कवर कर लेती हैं विदाउट एनर्जी लॉस। मैंने आपको बताया कि डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स के दरमियान में भी जो है ना वो, अ, डली होती है optical fibers, और इतने लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करने के बावजूद भी जो हमारे पास डेटा है वो ज़ाया नहीं होता। यही ख़ास बात है optical fibers की। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे देखो तो लाइट टकरा रही है, अभी भी रिफ्लेक्ट हो रही है, अभी भी रिफ्लेक्ट हो रही है, इस एंगल पर भी रिफ्लेक्ट हो रही है, अब रिफ्ल-, अ, Critical angle और अब total internal reflection कर रही है। फिर से देखो रिफ्रैक्शन हो रहा है, अभी भी रिफ्रैक्शन हो रहा है, अभी भी रिफ्रैक्शन हो रहा है, एंगल ज़्यादा हो गया, अब 90 डिग्री Critical angle और अब total internal reflection देखने में आ रहा है। इसको बाय लाइट अगर देखोगे तो आप देख सकते हो, ये देखो लाइट रे बेंड हो जाती है ख़ास एंगल लाने पर और उसी गिलास के अंदर, उसी ऑप्टिकल फाइबर के अंदर बेंड होके एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल कर जाती है। ये आप देख सकते हो यहाँ पे अगर ऑप्टिकल फाइबर बेंड भी है तब भी क्या हो रहा है, देखो कोर को मैं कह रहा हूँ उसका हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, क्लैडिंग जो है वो लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होती है, और इसके दरमियान में कोर और क्लैडिंग के दरमियान में जो लाइट है वो ट्रैवल करेगी, एक एंगल पे बेंड होगी और कई मरतबा total internal reflection होने के बाद एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करेगी विद स्पीड ऑफ लाइट। तो यही फ़ायदा है optical fibers का। ठीक है जी, तो आज के इस लेक्चर के अंदर, अ, तीन, अ, मेन बातें हमने फोकस करी, Critical angle समझा, total internal reflection को समझा और फाइनली optical fibers की working को समझा। आई होप तमाम बातें क्लियर होंगी। अ, दैट्स ऑल, अल्लाह हाफिज़।